आज हम इंडिया गेट पर इंडिया गेट पर देखी के मैं केमरा मेंचन रोत रहूंगा ये कैमरा को चार तरफ घुमाएं और इतनी बहुत आदात के अंदर जो पब्लिक आई हुए जनता आई हुए इसका कोई मुख्य कारण होगा और मुख्य कारण जानने के लिए हमारे पीच में अनिल जी हैं और जीए एसके अंदर आधिकारी है और एक हमारे उप घोतम जी है जो आकासवारी तन आदिकारी है और और प्रकाष जी और हम ज हमारे बीच में सुस्मा चंद्राजी है जो चीफ मेडिकल ऑफीसर है पहला इनसे जानकारी लेते हैं अब आज ये बहुत आदात के अंदर पब्लिक आए इसका आने का क्या कारण है आज 26 नौंबर है और 26 नौंबर को हमारा जो है बाबा साहब ने अज अपना समीधान कंप्लीट करके सो कंस्ट्यूशन कमेटी को समर्पित कर दिया था तो उसी के लिए हम यहां पर आज अब समीधान दिवस मनाने के लिए यहां इकत्रत हुए तो चंद्राजी जब समीधान लागू हो गया औ आप लोग इतनी ताजात कंद्र क्यों आए क्या कर रहे हाने का हमारे बाबा साहब हमारे लिए गौरब की बात है उन्होंने देश का इतना अच्छा कानून बेवस्ता और इतनी अच्छी समीधान लिखा जो दुनिया का सर्विस समीधान हैं हम उसको मनाने के लिए इकठा हुआ हम हर साल जब तक हम लोग जिन्दा हैं और आगे भी हमारी कई जनरेशन जब तक हम इसको करेंगे कि जब तक यह हमारे यह जाती पात नहीं मिल जाता है हमें समानता अधिकार नहीं मिल जाता तब तक हम यह Constitution देवस मनाते रहेंगे बाबा साहब की याद में महिलाओं के लिए तो बाबा साहब नहीं पहला कदम उठाया था उन्होंने ही समानता का इधिकार दिया था उन्होंने मेटरनिटी लीव समान बेतनमान पुरुषों के बराबर समान बेतनमान का उन्होंने निर्धारन किया था श्रम में भी उनको बराबर महिलाओं को बराबर की तो आज आज इसे आप तोहार के रूम में मना रहे हैं पिकनिक के रूम में मना रहे हैं हमारी बीच में ब्याडिकारी अनिल कुमार जी भी है १ितनी बहुत आजात के अंदर अधिक्टर नीले वस्त्र पहन कराओं चाहते हैं मनवर चैबीम सबसे पहले SM News को धनवाद कि आज इंडिया गेट पर राजपत पर आप इस चैनल के द्वारा हम सभी मूलनिवासी बहुजनों को और भारत के सभी लोगों को जो यहाँ पे आये हुए हैं पिकनिक बनाने आये हैं आज का दिन भारत की सचमच आजादी का दिन है आज के दिन डॉक्टर बाबा सब अम्बेटकर ने भारत को समिधान दिया था महिलाओं की आजादी दी थी बोट का अधिकार महिलाओं को दिया था महिलाओं और इस देश के मूलनिवासी बहुजनों को यही नहीं सभी नागर हम भारत के लोगों को आज बावा सहब डॉक्टर अम्बेटकर ने संविधान दिया था यहीं संसद में संविधान हैंडोवर किया था पूरी भारत की पार्लेमेंट ने ये संविधान को स्वीकार किया था इसलिए इस दिवस को संविधान दिवस के रूप में हम मनाने आये ह अकेली पिकनिक मनाने नहीं आए हैं ये सारे भारत के आजाद लोग बोट की वैलू पहचानने आए हैं इस नीले कपड़े में भारत के मूलनेवासी बहुजुनों की पहचान है ये इसलिए हम सभी का अभिनंदन करते हैं स्वागत करते हैं और सबसे बड़ा मुबारक बाद 26 नॉवबर का दिन महिलाओं की आजादी का दिन है जो डॉक्टर अमबेट करने बावास साव अमबेट करने दिया था उनको अधिकार और उस अधिकार की खातिर आज का दिन संभिधान दिवस जो इस देश के सासकों ने भुला देने की कोशिस की 26 नवंबर का दिन आज हम मनाने आए हैं जय भीम करने आए हैं पूरे देश को भारत को हम यह बताने आए हैं कि सम्विधान दिवसी एक तरह से आजादी दिवस है इसलिए हम आए हैं अज के दिन सायद बाबा साफ ने अंदर लिखा था कि किताब या वह समिधान दे रहा हैं कि आज के likapeट का पैढा और कर दिया है जो बांनी के पैड्म से अब यह इंतली होगा क्या यह सत्य है ऐक्र किरपलानी जी ने बाबा साथ को पूछा कि आज बड़े खुश दिखाई दे रहे हो तो बाबा साथ डॉक्टर मेटकर ने कहा कि आज मैं उस काम में कामयाब हो गया हूं कि आज के बाद रानी के पेट से राजा पैदा नहीं होगा वो बैलेट पेपर से होगा और आज बैले आजादी का लिखित दस्तावेज है भारती समिधान अखेला समिधान नहीं है इस देश के 125 करोड लोगों की आजादी का लिखित दस्तावेज है जो बाबा सावम्बेटकर ने मून लिवासी बहुजुनों को गरीबं को महिलाओं को और सभी दर्म के मानने वालों को सभी धर्म के मानने वालों को डा 점 Daarम आप डिस कंट्रीज इंडिया ये देश भारत है ये देश हिंदुस्तान नहीं है ये देश इंदुस्तान ohne fake water frozen byитье जैसे माता कहते हैं तो पिता जोड़ना पड़ेगा तो फिर पिता कान हुआ ये देश भारत है और भरतवर्श है इंड़ दा भरतवर्श इंडिया, that is भारत, भरती ये समिधान की पहली आरिकल, the name of this country is इन्डिया, that is भारत, भारत का समिधान, आज हम समिधान को नमन करते हैं। आज इस देश की पार्लेमेंट को, और इस देश के लोगों को, वी दा फीपल अफ इंडिया हम भारत के लोगों को भारत का समिधान दिया लेकिन उन्होंने एक बात कही थी मैं आपको यह बात याद दिलाना चाहता हूं उन्होंने कहा था हम आज के दिन जिस दिन आजादी का गरतंतिर दिवस जब यह समिधान 24 नौमर को तो इस देश के हुकमरानों ने देश को 24 नौमर तो बताया ही नहीं तो 26 जनवरी को गरतंतिर दिवस के दिन इसको कहा गरतंतिर दिवस कहा लेकिन 24 नौमर को भोला दिया दोस्तों आज 24 नौमर इस देश की आजादी का दिवस है समिधान दिवस है आज सब लोगों को 26 नौमर बहुत-बहुत मुवारख हो आज 26 नौमर है आज इसको बड़ी आज 26 नौमर है समिधान दिवस के रूम में मना रहे हैं समिधान एक कानून को कहा जाता है आप एक डॉक्टर है आपने पिएचडी करी है और आधिबक्ता भी है क्या समिधान आज खत्रे में है सबी लोग मंझ से बोलते हैं समिधान खत सविधान का आज आता है कानूनों का जो बाप हो सविधान होता है और हक परस्ति में जब कभी राइश हुमारी होगी वह सबसे पहले आवाज हमारी होगी सविधान को बदलने की बात है जो धर्म के नाम पर लड़ने की बात करते हैं बात बात पर सविधान बदलने की बात करते हैं तो सविधान किसी के बाप की बपोती नहीं और रही बात 26 नुवंबर उनिस सो नचास और 26 जनवरी निस सो पचास मैं आपको बता देना चाहता हूं कि 26 सविधान दिवस मनाता है क्योंकि सविधान दिवस के अधिकतर जो प्रावधान थे वह 26 नुवंबर उनिस सो नचास को लागू हो गए थे लेकिन कॉंग्रेस ने एक रेजूलूशन 26 जनवरी सविधान दिवस मनाएंगे तो 26 जनवरी को आएंगे और सविधान दिवस मनाएंगे तो 26 जनवरी को आएंगे तो 25 जनवरी को आएंगे वो जो लॉडे है जो कॉंशिचिटुच्टुचिए यहाँ वा ट्वनटीछ ऑफनवंबर 1949 a or jockey Republican day or by India is not a Republic country totally India is not a Republic country it's a Democratic Republic country the Republic in Republic the person born and person person born from the legacy but in the democratic but in the democratic liberal democratic Republic a person born from a ballot and vote so हम जो यहां है 26 तॉम्ब निस तो नन्चाज की जो असमीता है गरीमा है उसे बचाने के लिए और इस वज़े से हम सभी लोग याए करते हुआ